बड़ी की मात्रा भी चल लही है तो बड़ी की मात्रा ही आज पढ़ाएंगे जब तक अच्छे से आप लोगों को लर्न ना हो जाए वड़ी की मात्रा कि कई बार उसको पढ़ते रहे है अभी देखिये यहां क्या लिखा है सारे बच्चे मेरे साथ पढ़ेंगे द पड़ी की मांत्रा दीप पपया की मांत्रा पा वली दीपा वली का दिन था दीपा वली क दिन था श, श, पे बड़ी एक ही मांत्रा सीतल शीतल घर की सफाई कर रहे थी दीपावली का दिनथा सीतल घर की सफाई कर रहे थी ऐसे पढ़ो सब उसकी नानी वँँपाई सीतल की नानी वा मामी भी आई नानी नाशपाती लीची वखील लाई सबकी नानी लाती है ना नानी पीली शाड़ी पहन कर आई सीतल का भाई दीपक आया दीपक नई कमीज पहन कर आया दीपक तितली मत पकड रानी भागी भागी आई तितली उड़ गई फिर से इक बार पढ़ते हैं दीपावली का दिन था सीतल घर की सफाई कर रही थी उसकी नानी वा मामी आई नानी नासपाती लीची वा खील लाई नानी पीली शाड़ी पहन कर आई शीतल का भाई दीपक आया दीपक नई कमीज पहन कर आया दीपक तितली मत पकड रानी भागी भागी आई तितली उड़ गई नी जी आने को क्या है गुन गुनाओ सीमा का भाई आया खटी मीठी रसभरी लाया भाई गाता यही गाना सारी रसभरी मत खाना वरना पढ़ जाएगा पच्चताना अभी आप लोग इसको अच्छे से पढ़ नहीं पाएंगे थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे आप जैसे दद अबेबढ़ी की मांत्रा दीप ऐसे करेंगे पढ़ेंगे तो धीर धीरे पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे कोपी में राइट क्या करेंगे कोपी में उसे कितना यह दिए है लिक लेँगे पहले इसमें से क्या है जैसे भर बड़ी की मात्रा वाले शुर्ट पर लगाएंगे तो ज़्यब बोला लगाएंगे तो इससे आप की बडि इद की मात्रा की पहचान होगी बड़ी की मात्रा कहों साय आल वी इसमें सा जाएर पप्पैन के मांतर शी सेट्व कर την 5-center जिक Back डाज जारॉत्भा यह अम्हारा हैहे। छोटी की मांतरा चूटी की मांतरा पौन का जाएगा। हमारा काउन से काउन कौन सा बड़ी की मात्रा है नीचे भी आप देखेंगे कि कौन से कौन से सब पर बड़ी की मातर लगी है तो उस पर ऐसे करके गुला लगाएंगे तो इससे आपको पढ़ना भी आएगा और आप पहचान होगे थैंक यू